ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस जोईट एंड यो वाचिंग रसल चैटर्स आपको पता है कि कितने सारे कॉमेंट्स होते हैं लेकिन भाई जो एक बहुत ही अच्छा कमेंट आया है जिसके बारे मुझे लगता है कि पूरी वीडियो बन सकती है और आपको इसके बारे में जरूर जाना चाहिए बाई क्या WWE के Raw और SmackDown के शो इंडिया में भी हो सकते हैं कभी बहुत ही जादा इंटरेस्टिन कोईशन है मतलब अगर आप इंडिया से हो तो मेरे जाब से इस से जादा बढ़ी बात कोई नहीं होगी करते हैं वह विंस हुक्मैन है उसके बाद ट्रिपल है इसके बाद नीचे भी काफिसारे बंदें जो कि बिजनस पूरा मॉडियूल त्यार करते हैं मतलब ऐसा नहीं है कि डेवल लॉवली कहीं भी जाए और उनका मूड कर रहा है तो वहां पर इवेंट कर देंगे वह पूरा देखते हैं कि अच्छा में जगह से फायदा होगा यहां से बिजनस है यहां से पैसे कमाये जा सकते हैं और बाई इंडिया की बात हो तो सोचल मीडिया पर डेवल लॉवली को सबसे जाधा फॉलविंग इंडिया से ही मिलती है लेकिन फिर ऐसी दिक्कत क्या है कि यहां तो लाइव इवेंट ही नहीं हो रहे हैं मतलब अभी तो मैं रॉस मैंक्डाउन की बात कर रहा हूं है और इवेंट बहुत रहर है साल में हम लोग एक बार आते हैं तो टिकेट के प्राइस ऐसे कर दो कि लोग खरीदी लें लोग खरी देंगे भी लेकिन इसका मतलब यह थोड़ी बाई इंडिया वाले 50 पैसे भी ऐसे नहीं देते हैं तो वह उपना जो बिजनस मॉडियो ल वो डबलोवली के अंदर बिजनस करना चाहते हैं और इसके लोग उन्हें कहा कि वो इंडिया की लोकल सूपस्टार्स को बनाना चाहेंगे और मैंने आपको बताया भी था कि उनका बहुत बड़ा मतलब इंडिया में ट्रायाओट भी हुआ है और आपको ये भी पता है कि इंडिया में समय परफॉर्मेंस सेंटर के अंदर सूपस्टार्स हैं कवीता देवी हैं भाई में यंग क्लासिक की वीडियो है उस पर 30 मिलियन प्लस तो व्यूज है उससे भी जादा है मेरे को अभी एक्जाक्ट फिगर नहीं पता तो WWE के दिमांगे ये चीज आती है कि इंडिया में कुछ तो अलग है मतलब भाई खुद देखो अगर कल CM Punk, Ross Macdonald में भी आ जाते हैं तो मेरे साब से कितने व्यूज जाएंगे जादा से जादा मैं 20 मिलियन मान सकता हूँ इसमें में मैंने यूट्यूब पर बहुत जादा बोल दिये और सुचो में यंक्लासिक उसमें भी कवी ता देवी जिनको कोई जानता नहीं है तो बाई WWE के जो स्टैट्स हैं वो जो रखते हैं सब वो हैरान होंगे ही कि यार यह इंडिया में मतलब ऐसा क्या कमाल हो रहा है तो उनको यह चीज़ पता है कि इंडिया में अपना बिजनस चलाए जा सकता है बट इग्जैक्ली उनके पास वो मॉड्डियूल या फिनके पास स्ट्रेजी नहीं है मेरे साब से कि वो अभी उसको एक्सपैंड करना चाहें बट मेरे साब से आज नहीं तो कल इंडिया के अंदर डर्वलोवली की बहुत जावत तरक्क्य होने वाली है साथी अरवाला सीन में आपको समझाता हूँ सिधा पैसे मिले और उन्होंने डील कर ली उनको जादा कोई जोल जमला नहीं लगाना पड़ा लेकिन इंडिया का सीन अलाग है क्योंकि भाई उनको यहां पर कोई ऐसी अथारिटी नहीं है जो पैसे दे इस स्पोर्स को बढ़ाने के लिए अगर ऐसा हो जाता जो कि इंडिया की हिसाब से तो भाई बिल्कुल भी नहीं होने वाला तो तो यह चीज बिल्कुल एक जटके में हो जाती किसे साओधी अरेवा का इवेंट देखो कितने सारे लोग चाहते हैं कि वहां इवेंट होई ना और उसके पीछा अलग रिजन से ला होती है कितनी बात होती है लेकिन फिर će बात करने जातें अब भी जाएंगे अब को पता कि ने कुछ कान दो और peninsula लेकिन इंडिया के सब लोग ही कई से अने सेंटर खोव्त बाँ इसके नमंत एक कर देखो कि कैसे आपको मैनेज करना यह सब चीजों की थोड़ी सी इंडिया में अभी आपको पता है उतनी जादना लेवल पर नहीं है जैसे कि हमें यूएसे के अंदर देखने को मिलती है यह निया कि डबल डबली जुगार नहीं कर सकती जुगार बहुत अच्छा कर सकती है इसलिए अभी वह सिर्फ लाइवे फिर्फ लाइवेंट कर सकती है वह उसके बिच्छी कहानी किया वह क्यों लाइवेंट नहीं कर रहें वह मेरी समझ के बाहर है लाइवेंट होना पॉसिबल है बट गाईज अगर आप रॉस्मेंग्डों की बात करो तो यह बहुत ही मुश्किल है क्योंकि कैनेडा के अंदर कि जाकर जब कोई पेपर इंटर को नमीचे कर सकते मना यह कैनेडा यह वेंटन किया चैंट्री तो दिवाली पे हमें विशिज आती हैं, होली पे विशिज आती हैं, मतलब WWE ना हो इंडिया, आप लोग देख रहो कि कितने जादा उसके उपर भी फोकस हो रहा है, तो देखो इतना तो है कि WWE में इंडिया का बहुत जादा क्रेस है, ये बाद WWE को पता है, बट इसक्त है कि के पास प्लैन नहीं है कि वो किसके सांट WWE में अपने बिजनस को आगे बढ़ा है, बट मेरे साब से कुछ ही सालों की बात है, बाग या रॉस्मैकड़ों तो बहुत ही जादा दूर की चीज है, हो सकता है आप लोग यहां पर डिसेपॉइंट हो लेकिन रॉस्मैकड़ों इस चीज WWE के अंतर होना अभी तो बिल्कुल इंपॉसिबल लग रहा है, पॉसिबल है भी तो भाई बहुत सालों के बाद, मैं लाइव इवेंट की यहां पर बात करना हूँ कि वो सालों सालों में नहीं आरे तो रॉस्मैकड़ों तो बहुत दूर की बात है, बट इतना ज जार-जार बाते बता सकता हूँ कि WWE का इंडिया में आगे बिजनस क्या है, मुझे लगता है कि लाइव इवेंट्स तो होंगे रगुलर, लेकिन रॉस्मैकड़ों बहुत दूर की चीज़ है, बट WWE का इंडिया में जो फ्यूचर है, वो बहुत जाधा बड़ा है, आप ग गईज़ मां, नग्स वीडियो